टेंथ के बाद थोड़ा सा मैं मिसगाइडेड जैसा हो गया। कॉलेज प्लेसमेंट भी हुआ बट वो इतना अच्छा नहीं था जिसके बेसिस पे ये डिसाइड किया जा सके कि बहुत अच्छा करियर बन जाएगा। मेरी एक्सपेक्टेशन लाइफ से बहुत ज़्यादा हाई थी और मुझे पता था कि मैं Business करके ही वो अचीव कर पाऊँगा। एक बिहारी के लिए खोने के लिए कुछ नहीं होता और पाने के लिए पूरा आसमान होता है। उसी टाइम पे एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट आया जो कि जिसकी वर्थ थी एट थाउज़ेंड डॉलर और उसने मेरे दिमाग को पूरी तरीके से चेंज कर दिया। और आज अगर आप गूगल पे जाते हैं, सर्च करते हैं digital marketing consultant in India, digital marketing consultant, Google ad expert in India, Google ad trainer in India, आप मुझे सब कीवर्ड्स पे फर्स्ट पेज पे और कुछ कीवर्ड पे तो नंबर वन, नंबर टू की पोजीशन पे पाएंगे। नमस्कार, मेरा नाम Pranav Jha है और मैं digital marketing की एजेंसी रन करता हूँ Noida में और पिछले 10 साल से मैं ये एजेंसी रन कर रहा हूँ। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं ये जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई, कैसे स्टार्ट हुई, तो आज मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। मैं सांगी गांव से बिलोंग करता हूं जो कि Madhubani जिला में है और बचपन जो है मेरा वो काफ़ी टाइम पाँच सात पाँच छः साल के आसपास मेरा वहीं पे भी था। और उसके बाद पिताजी ने बोला कि इन लोगों का एजुकेशन इंपॉर्टेंट है, इनको थोड़ा अच्छा बेटर एजुकेशन मिलना चाहिए, इसलिए वो हम लोगों को लेके जालंधर आए। एक दिमाग में ये था कि मदर के भी और फादर के भी कि इन लोगों को बेटर क्वालिफिकेशन देना है, बेटर एजुकेशन देना है, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रगल हम लोगों का काफ़ी बढ़ने लग गया था और चैलेंजेस आने लग गए थे पढ़ाई में। इन चैलेंजेस को देखते हुए मेरी माताजी ने डिसाइड किया कि बच्चों के लिए मैं कुछ ऐसा करूंगी जिसके बेसिस पे इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत ना आए। तो उन्होंने छोटे-छोटे काम करने स्टार्ट किए और जब वो काम कर रही थी तो उसमें दिक्कत आ रहा था, वो जो अर्निंग होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं था। तो मदर ने थोड़ा सा देखा कि एक ना वहाँ पे ना काफ़ी सारे काम ऐसे चल रहे थे, जैसे कि आप देखते होंगे कि गद्दा कवर वगैरह का काम होता है, वो काम काफ़ी वहाँ पे चल रहा था। तो वो काम हम लोगों ने स्टार्ट किया और उस काम को करने से काफ़ी सपोर्ट मिलने लग गया हम लोगों को और एजुकेशन का जो रोटेशन था वो आगे बढ़ने लग गया और ये लगातार चार पाँच साल तक चला। और उस चार पाँच साल के ड्यूरेशन में एक्चुअली होता क्या था, मदर सुबह से शुरू करती थी, हम लोग स्कूल जाते थे और वो शाम तक वही काम करती थी। तो हम लोग जब घर आते थे तो होता क्या था कि वो पूरा घर पे एक ढेर जैसा होता था गद्दों का, हम लोग उसमें घुसते थे, उसमें खेलते रहते थे और लास्ट में क्या करते थे, पूरा सब कुछ को कलेक्ट करके एक जगह करते थे, वो ऑर्डर डिलीवर करके आते थे हम लोग और वापस फिर नेक्स्ट डे का जो ऑर्डर होता था वो भी लेके आते थे। और पैसे कलेक्ट करने की भी जिम्मेदारी हमारी थी। मदर का काम था काम करना, सपोर्ट करना और पैसे कलेक्ट करना, नया ऑर्डर कलेक्ट करके लेके आना, वो हमारी जिम्मेदारी थी। और ये काम आगे बढ़ता गया। मेरे परसेंटेज अगर मैं बात करूँ, थोड़ा सा एजुकेशन में अच्छा था और धीरे धीरे करके टेंथ तक जर्नी बहुत अच्छी रही। मेरा जो हमेशा जो एक एक जो परसेंटेज होता था वो मोर देन 85 86 परसेंट के आसपास आता था। लेकिन टेंथ के बाद थोड़ा सा मैं मिसगाइडेड जैसा हो गया और समहाउ जो एक कहते हैं जो एक प्रॉपर एक गाइडेंस होती है वो कहीं ना कहीं मिस करने लग गया एक प्रॉपर गाइडेंस पार्ट को। और ट्वेल्थ में मेरे काफ़ी लो मार्क्स आए, सेकंड डिवीज़न आया मेरा। और सेकंड डिवीज़न आने के बाद हम लोग ऐसे ही घर में बैठे हुए थे, कुछ डिस्कशन कर रहे थे कि अब इसकी एजुकेशन को लेके क्या किया जाए। तो जब बैठे हुए थे, डिस्कशन कर रहे थे, तो मेरा छोटा भाई साथ में हम लोग सब एज ए फैमिली खाना खा रहे थे, तो छोटा भाई ने एडवाइस किया आ, कि पापा इसका ना बीटेक करने का मूड है और ये काफ़ी मेहनत भी कर रहा है, एफर्ट भी कर रहा है। हाँ, रिज़ल्ट ख़राब हो गया है, ये हम मानते हैं कि इसका रिज़ल्ट ख़राब हो गया है, लेकिन पोटेंशियल तो है, इसने टेंथ तक बहुत अच्छा रिजल्ट लाया है, लेकिन आगे ये अच्छा कर सकता है, अगर आप इसको सपोर्ट करोगे आ, तो ये और अच्छा कर सकता है। अब फादर और मदर परेशान हो गए कि भाई क्या किया जाए ऐसा सपोर्ट, क्योंकि हम लोग उससे पहले लोन वोन के लिए ट्राई कर रहे थे, बट मेरा परसेंटेज लो था और फादर का जो एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसके बेसिस पे किसी को लोन मिलता है वो एलिजिबल नहीं हो रहा था, और मुझे भी उतने अच्छे मार्क्स नहीं थे, टेंथ के बेसिस पे मिलेगा नहीं, ट्वेल्थ के बेसिस पे मिलेगा, तो वो एक क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो पा रहा था। पापा ने बहुत मेहनत करके एक प्लॉट लिया था, आप कह सकते हो कि पूरी ज़िंदगी को लगा के उन्होंने एक इन्वेस्टमेंट करके एक प्लॉट लिया था, और वो प्लॉट एक ऐसा था कि एक तरीके से ड्रीम रहता था हर दिन, मतलब हर पांचवें दिन छठे दिन उसके बारे में छोटा मोटा डिस्कशन, पापा कुछ भी नहीं बनाया था, रॉ प्लॉट था, फिर भी उसको विजिट करते थे, देखते थे, क्योंकि एक होता है ना कि इंसान ने जो पंद्रह सोलह साल जॉब करने के बाद छोटे छोटे इनकम करके ये बनाया, तो भाई ने एडवाइस दिया कि पापा इसको आप इसको सेल कर दो और उससे जो पैसा आएगा उसके बीटेक पे लगा दो। और वो बड़ा ही इमोशनल मोमेंट था, क्योंकि आप सोच सकते हो कि एक छोटा भाई जो कि उसकी एज उस टाइम पे हार्डली बारह तेरह साल के आसपास थी, राइट, और मैं सोलह सत्रह साल के आसपास का था, और उसने ही एडवाइस दिया तो घर वाले बड़े वो हो गए क्या पापा। और फिर जब थोड़ा सा और बात बढ़ा तो घर वालों ने बोला ठीक है तुम सही कह रहे हो, ऐसा करते हैं और शायद ये एक नया रास्ता हमारे लिए ओपन हो जाएगा, नया गेट हमारे लिए ओपन हो जाएगा। और मैंने वहाँ से फिर बीटेक में एडमिशन लिया कंप्यूटर साइंस में मोहाली में। और हमेशा फर्स्ट सेकंड थर्ड इस तरीके की कैटेगरी में आने लग गया लास्ट सेमेस्टर तक। कॉलेज प्लेसमेंट भी हुआ, बट वो इतना अच्छा नहीं था जिसके बेसिस पे ये डिसाइड किया जा सके कि बहुत अच्छा करियर बन जाएगा। तो मैंने डिसाइड किया मैं दिल्ली जाऊँगा, क्योंकि मैंने सुना था कि दिल्ली में काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ है, काफ़ी कुछ करने के लिए है, और पंजाब उस टाइम पे आईटी के लिए बहुत अच्छा प्लेस नहीं था। तो जब दिल्ली में आया तो दो आईआईटीएंस के साथ में मिलके उनके उनके एक स्टार्टअप के एक्सेरो सॉल्यूशंस के नाम से उनका स्टार्टअप था, तो वहाँ पे मैंने basically as a intern join किया एज ए क्वालिटी एनालिस्ट। और वो एक काफ़ी टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि मैं जिस तरीके से देख रहा था उन लोगों को मेहनत करते हुए, और वो लोग दिन रात एक करते थे अपने प्रोडक्ट के ऊपर में, उसने मेरे अंदर में काफ़ी एक क्यूरियोसिटी जगाई, काफ़ी मेरे अंदर में एक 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 तरीके से कह सकते हो कि मुझे एक रास्ता दिखाया कि कैसे एक पर्सन अपने काम को कर सकता है। वहाँ से मैंने डिसाइड किया कि मैं कुछ करूँगा और हम लोग ऐसे रूममेट साथ में चार पाँच लोग बैठे हुए थे तो डिसाइड हुआ क्यों ना यार तुम्हारा जैसे मेरा मार्केटिंग स्किल अच्छा था और जो तीन लोग थे उन लोगों का बेसिकली टेक्निकल स्किल अच्छा था और उसके बेसिस पे हम लोगों ने एक छोटा सा स्टार्टअप घर से ही स्टार्ट कर दिया। लेकिन उस टाइम पे काम बहुत छोटे थे, छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स आते थे 2-3 हज़ार के, 5 हज़ार के, और वो इतना ज़्यादा नहीं होता था जिसके बेसिस पे कोई सर्वाइव कर सके। और ये चीज़ 3-4 महीने चला तो फिर दो लोगों ने डिसाइड किया कि नहीं, हम लोग ना नहीं करते हैं इसको, छोड़ देते हैं। तो हम लोग फिर दो-दो लोग अलग हो गए और दो लोग रह गए और मेरा दोस्त और मैं। फिर वहीं से हमारा एपी वेब वर्ल्ड जो कि digital marketing agency है उसका आ, नाम आया दिमाग में। मेरा नाम जैसे हम Pranav है तो पी का Pranav मैं हूँ, ए का अमरेश वो है, तो हमने उसको मिला के एपी वेब वर्ल्ड का जो है वो एक नाम, एक डोमेन डिसाइड किया, उस पर काम करना स्टार्ट किया। और वो जर्नी थोड़ी सी आगे बढ़ी, एपी वेब वर्ल्ड की जर्नी आगे बढ़ी, बट ये पाथ हम लोगों को बड़ा पेनफुल हो गया था। तो अमरेश भी एक दिन ऐसे ही मेरे साथ बैठा हुआ था, आया, बोला कि Pranav ऐसा करते हैं यार, मेरे लिए तो बहुत डिफिकल्ट हो रहा है क्योंकि पापा का कॉल आता है और बहन की भी शादी है, तो लेट्स लीव इट, इसको छोड़ देते हैं। और मैंने बोला देख अमरेश, तू एक काम कर, मैं तेरी कंडीशन समझ रहा हूँ, तू अपना पापा को सपोर्ट कर, बट मैं अब नहीं छोड़ सकता क्योंकि मैंने इसके लिए काफ़ी कुछ छोड़ा है और मुझे बहुत सारी चीज़ें मेरे माइंड में रिकॉल होती थी, मदर का स्ट्रगल या वो जो प्लॉट है, क्योंकि मैं कुछ बड़ा करना चाह रहा था लाइफ में। मेरी एक्सपेक्टेशन लाइफ से बहुत ज़्यादा हाई थी और मुझे पता था कि मैं Business करके ही वो अचीव कर पाऊँगा। मेरे लिए स्ट्रगल है बट मैं उसको ऑप्ट करना चाहता था। मैंने वहाँ से अपनी जर्नी कंटिन्यू रखी और वो जर्नी आगे बढ़ती गई। और उसके बाद जब मैं अकेला रह गया तो वो एक ऐसा फेज़ था जिसने मुझे काफ़ी सोचने पे मजबूर कर दिया। कुछ दिन तो मैं इवन ब्लैंक हो जाता था, मन करता था जॉब करने लग जाऊं, सब कुछ छोड़ दूं पीछे, क्योंकि समझ नहीं आ रहा था कुछ भी। लेकिन धीरे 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 कॉन्फिडेंस गेन होना स्टार्ट हुआ। जब 2015-16 का टाइम आया तो हम लोगों ने ईमेल मार्केटिंग का नाम सुना। मार्केट में उस टाइम पे ईमेल मार्केटिंग बहुत होता था और कुछ लोगों को मैंने रिस्क पे हायर किया ईमेल मार्केटिंग करने के लिए। उन्होंने ईमेल किए और वहां से कुछ प्रोजेक्ट्स आने स्टार्ट हो गए। और वो एक ऐसा फेज था जिसने, क्योंकि इंडिया में जो पैसा बन रहा था वो हार्डली बहुत मेहनत कर लो तो साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, उसमें टीम रखना, खर्चे निकालना, वो बहुत मुश्किल काम था। लेकिन जैसे चीज़ें आगे बढ़ी तो हमारे पास कुछ बड़े प्रोजेक्ट आए। उसी टाइम पे एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट आया जो कि जिसकी वर्थ थी एट थाउजेंड डॉलर, और उसने मेरे दिमाग को पूरी तरीके से चेंज कर दिया कि हाँ ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है ऐसे ही पाँच छः प्रोजेक्ट्स और आ गए तो शायद मेरी जर्नी बदल जाएगी, शायद मेरा जो एक काम करने का तरीका है, पैटर्न है, वो चेंज हो जाएगा। वो हुआ भी, उसको मैंने बहुत स्ट्रांगली डिलीवर किया और उस एक प्रोजेक्ट ने मेरे लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स का रास्ता खोल दिया और भी क्लाइंट्स आने लग गए। और ये फेज आगे बढ़ता गया, 2018 में आया तो मैं एक कह सकता हूँ कि बहुत सारे लोगों को जानने लग गया। तो एक रास्ता निकाला कि यार काम तो ठीक चल रहा है, टीम भी ठीक बन गई है, अब कुछ बड़ा करते हैं। तो बड़ा करने के लिए क्या करना पड़ेगा, लोगों से मिलना पड़ेगा, जिसको हम लोग नॉर्मली नेटवर्किंग कहते हैं। तो मैं अलग-अलग सिटीज़ में digital marketing के इवेंट्स करने लग गया। और जब मैं अलग-अलग सिटीज़ में जाता था, digital marketing के इवेंट्स करता था, वहाँ पे बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स होते थे उनसे सीखता भी था कि ये क्या शेयर कर रहे हैं, क्या ऐसा काम कर रहे हैं जिसके बेसिस पे इन, इनकी अर्निंग इतनी अच्छी है। उस इवेंट्स ने पूरा एक पूरा मेरा एक प्रोस्पेक्टिव ही चेंज कर दिया और काम में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ। हम क्लाइंट्स के लिए और digital marketing में रिजल्ट लाने लग गए। वो रिजल्ट अच्छा था, स्ट्रांग था और उस स्ट्रांग रिजल्ट को दिखा के हम लोग और काम गेन करने लग गए। 19 तक आते आते एक अच्छा प्लेटफॉर्म खड़ा हो गया था। उसी टाइम पे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ। प्रॉब्लम क्या था, जो जो कि सबके साथ हुआ, कोविड आया। और उस कोविड ने सारे ही सिचुएशन, सिनेरियो, जो रेवेन्यू हमारा बढ़ रहा था, मेरी कंपनी का टीम साइज बहुत अच्छा हो गया था, काम बहुत अच्छा हो गया था, क्लाइंट्स का एक स्ट्रेंथ पोर्टफोलियो बहुत बढ़िया हो गया था, जिसके बेसिस पे बहुत काम मिलने लग गया था। बट अभी भी मैं बता दूं, वो पूरा का पूरा काम एक रेफरल बेस्ड काम था। लोग रेफर कर रहे थे, ईमेल मार्केटिंग के थ्रू से आ रहे थे, हमने अपने लिए कोई मार्केटिंग नहीं किया था। और वो फेज ऐसा था कि बहुत सोचने पे मजबूर हो गया था कि अब क्या करूं। तो मेरी वाइफ उस टाइम पे ना मेरे को काफ़ी सपोर्ट कर रही थी। जो मेरा वाइफ का रोल था वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। She is also computer science graduate और उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया। उसने इवन प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन में भी, जो कि एट्थ या नाइन्थ मंथ के आसपास का ड्यूरेशन होता है, उस ड्यूरेशन में भी फुल सपोर्ट अपना बनाए रखा था और फुल्ली मेरे बिजनेस को सपोर्ट किया था। और उस फेज में क्या हुआ, मैंने एसईओ पे काम किया, Pranav Jha डॉट कॉम पे मैंने काम करना स्टार्ट किया। मुझे लगा एजेंसी में थोड़ा सा डिफिकल्टीज, क्योंकि हम एसईओ वाले हैं, थोड़ा सा मार्केट एनालिसिस किया, लगा कि भाई काम थोड़ा सा जल्दी चाहिए। अब जल्दी जब काम चाहिए उसके लिए क्या सोल्यूशन है, मैंने सोचा कि अपनी पर्सनल वेबसाइट को रैंक कराता हूँ। और आज अगर आप गूगल पे जाते हैं, सर्च करते हैं digital marketing consultant in India, digital marketing consultant, Google ad expert in India, Google ad trainer in India, आप मुझे सब कीवर्ड्स पे फर्स्ट पेज पे और कुछ कीवर्ड पे तो नंबर वन, नंबर टू की पोजीशन पे पाएंगे। ये बहुत ही बड़ा इंटरेस्टिंग फेज था और इस फेज ने मेरे लिए सारी चीजें बदल दी, राइट। और वहां से जो रिजल्ट आया उसमें मैंने बहुत सारी कंपनीज के साथ में काम किया, बहुत अच्छा एक स्ट्रांग पोर्टफोलियो बनाया। मैं कोविड से सारे लोग निकल रहे थे तो मैं भी निकला उस कोविड के फेज से, बट उस टाइम पे अपनों का सपोर्ट, वाइफ का सपोर्ट, फैमिली का सपोर्ट, वो बहुत इंपॉर्टेंट था। उस सपोर्ट ने बनाए रखा और उस हंट में अपने आप को आगे लेके गया। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं कहना चाहूँगा कि जब आप ऐसे लोगों के साथ में काम करते हो ना, जो लोग आपके आसपास के हों या आपके सोसाइटी के हों, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो मेरे साथ में भी वही हुआ।
बहुत सारे लोगों ने जो स्पेशली जो Bihar के, Madhubani के, मुजफ्फरपुर के जो लड़के हैं, वो लोग ना जाने कैसे क्या एक, एक ऐसा डेस्टिनी था कि वो लोग ही इंटरव्यू के लिए आ रहे थे। वो मेरे विजन के साथ में अलाइन होते हैं। जो आपके आसपास के लोग होते हैं, जो आपके सोसाइटी के लोग होते हैं, वो आपके विजन के साथ में अलाइन करते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं। और उसी के थ्रू से आज के डेट में एक successful digital marketing agency run कर रहा हूँ, जिसमें बहुत बढ़िया क्लाइंट जैसे ओमेक्स है, पगडंडी सफारी है, फेमस कुछ एस्ट्रोलॉजर हैं, कुछ फेमस कोचेज़ का हम लोग काम कर रहे हैं। सेवन हेवन एक ब्रांड है जो कि जिनकी ऑलमोस्ट मोर देन 150 से ऊपर फ्रेंचाइजी है, और ऐसे बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जिनके साथ में हम लोग काम कर रहे हैं और उनकी जर्नी में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, उनको ग्रो करने में हम अपनी स्ट्रैटेजीज का कंट्रीब्यूशन डाल रहे हैं। अब मैं आपके साथ में ऐसे पांच टिप्स शेयर करने जा रहा हूं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो आपका पहला टिप है वो है नेटवर्किंग। आपको हमेशा राइट जो एक माइंडसेट के लोग हैं उनके साथ में मिलना चाहिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। दूसरा, आपको हमेशा कोशिश करना चाहिए कि आप लाइफ में सीखते रहें। सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सीखना छोड़ देते हैं तो आपको लगता है कि आप लाइफ में बहुत कुछ मिस कर देंगे, क्योंकि देखिए चीज़ें चेंज हो रही हैं, एआई आ गया है और बहुत सारा नया सिस्टम आ रहा है, वो आपको बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा नई चीज़ों को सीखने के लिए। और तीसरा, मेहनत करना कभी ना छोड़ें। अगर आप मेहनत करते रहते हैं तो लाइफ में हमेशा आप आगे बढ़ेंगे। चौथा, मैं हमेशा कहूँगा कि जो लोग आपके साथ में जुड़े हुए हैं, शुरू से आपका सपोर्ट सिस्टम है, उनको आप सपोर्ट करें उस टाइम पे भी जब वो डिफिकल्टी में है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और अपने आसपास के लोगों में, अगर Bihar का हूँ तो ऑब्वियसली मेरा एक हमेशा सेल्फ बिलीव रहता है कि Bihar के लोगों के लिए, अपने क्षेत्र के लोगों के लिए हमेशा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकूँ। उनके सक्सेस में अगर मैं थोड़ा सा भी कंट्रीब्यूशन डाल पाता हूँ तो ये मेरे लिए बहुत बड़े गर्व की बात होगी, क्योंकि मैं उस बैकग्राउंड से, उस सिस्टम से उठ के आया हूँ जहाँ पे अगर सपोर्ट ना मिलता, शायद अगर मदर को भी वो काम ना मिलता तो हमारे लिए एजुकेशन करना बहुत मुश्किल था। आ, भाई ने वो डिसीजन ना लिया होता तो शायद लाइफ में आगे जाना मुश्किल था, वाइफ ने सपोर्ट ना किया होता तो शायद मैं आपके सामने में ये सेशन या स्पीच जो भी एक छोटा सा रोल आपको बता रहा हूँ अपनी जर्नी का, वो मैं ना बता पाता। तो इसी तरह के आगे बढ़ते रहिए और एक चीज़ हमेशा याद रखिए लाइफ में, एक बिहारी के लिए खोने के लिए कुछ नहीं होता और पाने के लिए पूरा आसमान होता है।
अहाँ सब एकरा सब्सक्राइब करू, लाइक करू और जते से जते मैथिल छथि हुनका बीचमे शेयर करू। और नया नया प्रेरणादायक कहानी, बहुत सारा खिस्सा एतऽ अहाँके सुनय लए मिलत, तऽ बस बनल रहू।